आज चर्चा के विषय में NMMS scholarship scheme 2022 detail से जानेंगे। अभिवादन स्वीकार कीजिए डॉक्टर संतोष कुमार का। बड़े जोर शोर से, बड़े समय से इंतज़ार कर रहे थे विद्यार्थी कि ये स्कॉलरशिप कब निकले और इसकी तैयारी में जुटने का प्रयास करें। वीडियो में हम जानेंगे स्कॉलरशिप की क्या कंडीशंस हैं, कौन-कौन इस स्कॉलरशिप के लिए Apply कर सकता है और बड़े हर्ष की बात है कि इसके विज्ञापन, इसके नोटिफिकेशन 14 जैन 2022 से स्टार्ट हो गए हैं। इसकी लास्ट डेट है, याद रखिएगा, Apply बिफोर 24 जैन 2022। 24 जनवरी 2022 से पहले आप स्कूल के थ्रू, विद्यालय के थ्रू अपने एप्लीकेशन को फॉरवर्ड करवाइए और Apply कर दीजिए। पूरे वीडियो में जानेंगे NMMS scholarship जो है, यानी कि National means cum Merit Scholarship जो है, उसके थ्रू पूरे भारतवर्ष में एक लाख विद्यार्थियों को ये स्कॉलरशिप दी जाती है। सेंट्रल गवर्नमेंट की ये पॉलिसी है और इसका एग्जामिनेशन कंडक्ट कराने का पूरा जिम्मा राज्य सरकार यानी कि स्टेट गवर्नमेंट को दिया जाता है। और आपको बता दूं कि किस तरीके से इसका जो अमाउंट है वो twelve thousand rupees per annum कर दिया गया है, यानी कि शानदार बात है, यानी कि एक हज़ार रुपये प्रति माह का वजीफ़ा विद्यार्थियों को दिया जाता है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा जिसमें हम चर्चा कर रहे हैं। स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन जानेंगे, क्या-क्या पेपर्स होंगे, क्या टाइम ड्यूरेशन होता है, कब एग्जामिनेशन होंगे, पूरी जानकारी को देखेंगे। तो सबसे पहले अपन देखते हैं इसकी खास बातें क्या-क्या हैं। की फीचर्स की बात करें तो ये जो स्कॉलरशिप है ये सेंट्रल गवर्नमेंट ने अवेल की, इसको स्टार्ट जो किया गया है वो सेंट्रल गवर्नमेंट ने इसको स्टार्ट किया है। और इसका मेन ऑब्जेक्टिव जो रखा गया वो यही रखा गया कि ड्रॉप आउट केसेस को कम किया जाए। और ड्रॉप आउट केसेस को कम कैसे किया जाए, इसके लिए ये स्कॉलरशिप एग्जामिनेशन 2008 से स्टार्ट कर दिया गया और उसी समय से स्कॉलरशिप का जो अमाउंट था कम था और स्कॉलरशिप का अमाउंट अब बढ़ाकर ये जस्ट डबल कर दिया गया है, यानी कि twelve thousand rupees per annum, यानी कि साल का वजीफ़ा बारह हज़ार रुपये, यानी कि एक माह का हज़ार रुपये आपको मिलेगा। पर उसकी कुछ शर्तें हैं, कारण है कि देखा जाता है कि भारतवर्ष में विद्यार्थी कक्षा आठ की परीक्षा उत्तीर्ण करने के बाद, जैसे कि बोर्ड की परीक्षा है उसमें विद्यार्थी कई बार पास नहीं कर पाते हैं, छोड़ देते हैं, ड्रॉप आउट केसेस को कम करने के लिए क्या किया जाता है कि इस परीक्षा में स्कॉलरशिप उसको मिल गई और वो पास हो गया। पास होने के बाद उसमें एक मनोबल, एक मोटिवेशन उसको मिलेगा इस एग्जामिनेशन को पास करने के बाद कि उसे अपनी पढ़ाई आगे जारी रखनी है। इकोनॉमिकल बेनिफिट किसको, उसकी फैमिली को मिलेगा कि वह बच्चे की पढ़ाई बीच में नहीं छुड़वाएंगे। और क्योंकि बेसिकली ये जो स्कॉलरशिप है ये इकोनॉमिकली बैकवर्ड जो लोग हैं, आर्थिक रूप से पिछड़े हैं, विद्या जिनकी आर्थिक आय कम है, यानी कि डेढ़ lakh, one lakh fifty thousand rupees से जिसकी पर एनम इनकम कम है, ये उन्हीं के लिए बेनिफिशियल है, स्कॉलरशिप उन्हीं के लिए बनाई गई है। तो शर्तें क्या हैं कि जो बच्चा है वह गवर्नमेंट स्कूल का, स्टेट गवर्नमेंट स्कूल का, गवर्नमेंट स्कूल यहाँ केंद्रीय विद्यालय भी है, नवोदय भी है और भी कई मॉडल स्कूल्स हैं, वहाँ के बच्चों को नहीं स्कॉलरशिप दी जाती है। ये सिर्फ स्टेट गवर्नमेंट यानी कि राज्य सरकार के स्कूलों में जो नामांकित बच्चे हैं उन्हीं को ये स्कॉलरशिप मिलती है। तो ये एक इसकी कंडीशन में एक ख़ास बात है। अब देखेंगे पूरे वीडियो में, लास्ट में बात करेंगे कैसे जब आप इस स्कॉलरशिप एग्जामिनेशन को पास कर लेंगे, पास करने के बाद आप नाइन्थ है, टेंथ है, इलेवेंथ है, ट्वेल्थ की पढ़ाई किस तरीके से एक वजीफ़े के साथ यानी कि स्कॉलरशिप के साथ, जैसा कि आप पढ़ते थे, किताबों में सुना है, हिस्ट्री में आपने पढ़ा है किस तरीके से गांधी जी को स्कॉलरशिप मिलती थी, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को स्कॉलरशिप मिलती थी, किस तरीके से वो एक पिछड़े हुए परिवार से, आर्थिक रूप से कमज़ोर परिवार से ताल्लुकात रखते थे और कैसे उन्होंने वजीफ़ा प्राप्त किया। तो ये आप लोगों के लिए एक मोटिवेशनल आप माने कि क्लास एट से जब आप इस एग्ज़ामिनेशन को पास कर लेते हैं तो अपने आप आप में एक जोश अपने आप आप में आ जाता है और आप अपनी पढ़ाई में आगे और उसमें चार चांद लगा सकते हैं। तो यहाँ पर हम देखेंगे अलग-अलग जो इसके क्या डॉक्यूमेंटेशन है। तो यहाँ पर जनरली आप ये बात देख रहे हैं कि वीकर सेक्शंस के लिए, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस के लिए स्टार्ट किया गया है ड्रॉप आउट रेट को कम करने के लिए कि कंटिन्यू बच्चा पढ़ सके। आप ये देख रहे हैं under the scholarship scheme twelve thousand financial assistance will provide from class nine to twelve ये दिया जाता है। और कुल मिला के किनको है, दो students whose annual family income is rupees one lakh fifty thousand और less can be apply for the scholarship scheme, यानी कि डेढ़ लाख से जिनकी आय कम है वह अप्लाई कर सकते हैं। तो आप जानते हैं कि आप में से जो विद्यार्थी स्टूडेंट्स हैं जो स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करते हैं, आपको राज्य सरकार से मिलती है, केंद्र सरकार से मिलती है, तो उसके लिए जो कंडीशंस आप फुलफ़िल कर रहे हैं वो सेम कंडीशंस यहाँ पर अप्लाई हो रही है।
परंतु ख़ास बात यह है कि विद्यार्थी जो है, बच्चा है, वह सेवन्थ क्लास गवर्नमेंट स्कूल से एनरोल हो, सेवन्थ पढ़ा हो, एट्थ में सरकारी स्कूल से एनरोल हो, वहाँ से उसकी पढ़ाई जारी हो, तो वही इसको Apply करेगा। क्योंकि इसको जो फॉरवर्डिंग ऑफिसर है वो प्रिंसिपल ऑफ द स्कूल होता है, गवर्नमेंट स्कूल का प्रिंसिपल होता है। और राजस्थान स्टेट की बात करें तो शाला दर्पण के थ्रू ये फॉर्म्स Apply होते हैं। तो पूरा का पूरा जो आपका एसेंशियल रिक्वायरमेंट है, क्या क्वालिफिकेशंस हैं और क्या कंडीशंस फुलफिल आप करते हैं, तो ज़ोर शोर से इसकी तैयारी में लग जाइए। बड़े समय से सेवन्थ का एग्ज़ाम आपने नहीं दिया, कुछ बच्चों ने सिक्स्थ भी नहीं दिया, सेवन्थ भी नहीं दिया, प्रमोटेड प्रमोशन के थ्रू मिल रहा है उनको कोरोना के पेंडेमिक के कारण। परंतु लास्ट जो एग्जामिनेशन था जिन बच विद्यार्थियों ने गत वर्ष भरा था, अब उनको मौका दिया है सरकार ने। उनका अभी जस्ट टू मंथ बैक उनका एग्जामिनेशन कंडक्ट हुआ था, इसका रिजल्ट पिछले वाले स्कॉलरशिप एग्ज़ाम का आने वाला है। तो इसी तरीके से कहीं ना कहीं गवर्नमेंट एग्ज़ाम ज़रूर कंडक्ट करती है। ऑनलाइन मोड में होगा, अगर कोई पेंडेमिक फिर से पेंडेमिक का बरकरार रहता है तो ऑनलाइन मोड में करेगी, पर एग्जामिनेशन ज़रूर कंडक्ट कराती है, और नहीं है तो ऑफलाइन मोड से भी करेगी। तो सेम इसका इम्पोर्टेंस वही है जैसे बोर्ड एग्जामिनेशन का इम्पोर्टेंस है। आप एट्थ में बोर्ड में भी अपेयर हो रहे हैं और जो बच्चे वहाँ अच्छा कर सकते हैं और जो इकोनॉमिकली बैकवर्ड है, जिनका फैमिली इकोनॉमिक कंडीशन अच्छी नहीं है, तो उनके लिए बहुत अच्छा मौका है कि वह इसमें Apply ज़रूर करें। बहुत सारी सीटें हैं, मतलब लोगों को जानकारी ही नहीं होती कि वो स्कूल इस एग्ज़ाम के बारे में पता ही नहीं रहता, तो अब वो अवेल ही नहीं कर पाते। पर जब उन्हें पता लगता है तो समय गुजर चुका होता है। तो ये अच्छा मौका है कि आप एक लाख स्टूडेंट्स में अपना नाम अंकित कर सकते हैं, कीर्तिमान बनाने का आपके पास बहुत अच्छा मौका है। तो यहाँ पर जो बताया है कि स्कॉलरशिप अगर आपको मिल जाती है तो वो आपके P F M S method के through State Bank of India में बेनिफिशरी के खाते में हर माह आ जाती है। उसकी कुछ कंडीशंस हैं, पढ़ाई जारी करें, जनरल कैटेगरी के लिए सिक्सटी परसेंट मार्क्स आना ज़रूरी है कि आपके साठ परसेंट नंबर आएँ, यानी कि आप फर्स्ट डिवीज़न भी रहें। दूसरा categorise wise S C S T के लिए थोड़ा है, वो फिफ्टी फाइव परसेंट के आसपास है, तो वो भी बात करेंगे। ये आप देख रहे हैं कि highlight features of NMMS scholarship 2022 है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के थ्रू लॉन्च है, बेनिफिशरी स्टूडेंट ऑफ इंडिया है, ऑब्जेक्टिव क्या है, टू प्रमोट फाइनेंशियल असिस्टेंस है। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे भी आप जा सकते हैं, जो स्टेट हर स्टेट की अलग अलग है। जैसे अपने राजस्थान में है, उदयपुर में जो R S C I C E R T है वो इसको कंडक्ट कराता है, उसके पास इसका पूरा करवाने का जिम्मा होता है। मतलब स्टेट जो एजुकेशनल रिसर्च इंस्टीट्यूट है उदयपुर में, वो इसको करवाता है। ये तो इस साल financial assistant twelve thousand rupees है, मतलब ये बढ़ती रहती है, ऐसा नहीं है कि अगर आज से हम बात करें पहले, यानी कि जस्ट अगर आज से नौ साल दस साल पहले की बात करें तो ये amount just five thousand rupees था। अब आप ये कि फाइव थाउजेंड रुपीज़ से बढ़कर ये twelve thousand rupees per annum हो गया है, तो अच्छी बात है। Mode of application online offline दोनों कर सकते हैं, ऑनलाइन होगा। तो यहाँ ऑब्जेक्टिव जो है उसकी भी हमने बात की कि all those students weaker sections के लिए बात कर चुके हैं। अब ये पर मंथ का बता रखा है, आप ये देख रखे हैं, एक लाख बच्चों को स्कॉलरशिप मिलेगी। और ये एक ख़ास बात है कि क्या कंडीशंस हैं, कहाँ मिलेगा, ये लिखा है कि according to the enrolment of student in class seventh and eighth and their population in the respective state, some of the important detail of N M M S क्या क्या है कि भाई क्लास नाइन्थ से उसको बारह हज़ार रुपये मिलेंगे और फिर गो ऑन चलते रहेंगे और इसी तरीके से वो अपनी पढ़ाई को कंप्लीट क्लास ट्वेल्थ पूरी करेगा और हर साल प्रमोट होना चाहिए अगली क्लास के लिए, ये कंडीशन है। इसी तरीके से N M M scholarship scheme जो सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है उसको देखेंगे तो इसमें दो एग्ज़ाम कंडक्ट होते हैं। कोर्स क्या रहता है ये भी बच्चे पूछते रहते हैं कई बार। को कोर्स आपका अभी तो एन सी ई आर टी की बुक सभी जगह लागू हो चुकी है, पहले स्टेट बोर्ड का था और N C E R T central board की बुक्स दोनों से मिलाकर ही पेपर आता था, पर अभी सभी जगह एन सी ई आर टी की बुक हैं। तो बड़ा अच्छा है कि कॉमन एक पैटर्न होता है सभी स्टेट्स में, यही एन सी ई आर टी ही चल रही हैं और तो एन सी ई आर टी की बुक से आपके कोर्स कंटेंट पूरा आता है। कुल मिला के जो ड्यूरेशन होता है, टाइम ड्यूरेशन, वो 90 मिनट्स का होता है। और यहाँ पर जो आपके पेपर होंगे वो आप लोगों का ये बताया है, एक एम ए टी का पेपर होता है, मेंटल एबिलिटी टेस्ट होता है। यहाँ पर आप ये देख रहे हैं कि इसमें रीजनिंग एबिलिटी, क्रिटिकल थिंकिंग के क्वेश्चंस आते हैं और कितने हैं, 90 मल्टीपल चॉइस एम सी क्यूज़ आपको मिलेंगे। और क्या टॉपिक्स होंगे, यहाँ एनालॉग के हिडन फिगर्स के क्वेश्चन है, पैटर्न्स के क्वेश्चन है, परसेप्शंस के हैं, न्यूमेरिकल सीरीज़ के हैं, क्लासिफिकेशन, यानी कि सिंपल वे में आप जान लें कि आपको वर्बल नॉन वर्बल जो रीजनिंग है वो करनी है, बड़ी सिंपल है। तो आप ऑनलाइन चेक करिए, कई बुक्स भी अवेलेबल हैं, उनको परचेज़ कीजिए और मैट की तैयारी आप कर सकते हैं। तो मैट एक हो गया, दूसरा आपका है स्कॉलास्टिक एप्टीट्यूड टेस्ट जिसको सेट कहते हैं। तो यहाँ पर सिलेबस जो है वो मैं पहले ही बताया कि इम्पोर्टेंट यहाँ देखेंगे कि सिलेबस जो है वो सेवन्थ का और एट्थ क्लास का सिलेबस है, वो आपको कवर करना पड़ेगा। क्या है सब्जेक्ट जो सेट में स्कॉलास्टिक एप्टीट्यूड टेस्ट में क्या सब्जेक्ट आएंगे, जहाँ एम ए टी में रीजनिंग को बात कर रहे थे या एस ए टी में हम बात करेंगे आपका साइंस सब्जेक्ट है, सोशल स्टडीज़ है, मैथमेटिक्स है। यानी कि आप यहाँ देखिए कुछ क्वेश्चंस यहाँ मैट में ही हिंदी इंग्लिश के भी आ जाएंगे, पर यहाँ पर जो है 90 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो आ रहे हैं वो आपके social science, science and mathematics से आ रहे हैं, तो वो भी सेवन्थ एट्थ का आपको कंप्लीट करना है। और टाइम पे इसका रिज़ल्ट आ जाता है। और यहाँ पर एक ख़ास बात है कि student is required to secure at least forty percent marks in each test, यानी कि दोनों टेस्ट में, यानी कि मैट और सेट में फोर्टी परसेंट आना ज़रूरी है। And the list of student who qualify for the exam will be declare by the state. वो अलग अलग स्टेट उसको करता है। यहाँ पर आप देखेंगे the student require at least कितना है, फोर्टी परसेंट आना चाहिए ईच टेस्ट में। रिलैक्सेशन है, कैटेगरी वाइज है। Reserve category S C S T के लिए थर्टी टू परसेंट आ सकता है। स्टूडेंट है secure at least fifty five percent marks in the final examination of class eighth. अब यहाँ पर स्कॉलरशिप आपने पास कर दी, पर एट्थ का एग्ज़ाम जब लगा, एट्थ का एग्ज़ाम में आपको कम से कम फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स तो आने ही चाहिए। और यहाँ पर जनरल कैटेगरीज की बात करें, ओबीसी की बात करें, फिफ्टी फाइव एट्थ में आने चाहिए, एट्थ भी पास करना ज़रूरी है। और साथ के साथ S C S T students को पाँच परसेंट का रिलैक्सेशन दे दिया जाता है। और उसके बाद ये मेन एलिजिबिलिटी कंडीशंस हमने जानी। बेनिफिट्स की बात करें, फीचर्स क्या हैं स्कॉलरशिप के, भाई ये डिपार्टमेंट ने स्टार्ट किए, जो human resource develop M H R D है उसने इसको स्टार्ट किया था 2008 में। एन एम एम एस का पूरा नाम National means cum Merit Scholarship है। और अब स्टेट इसको कराती है इकोनॉमिकल वीकर सेक्शंस के लिए, इस पर बात कर चुके हैं। ड्रॉप आउट केस को रोकना है, ये इसका मेन ऑब्जेक्टिव है साथ के साथ। और स्टूडेंट्स को एनकरेज करना है, मोटिवेट करना है कि सेकेंडरी करें, सीनियर सेकेंडरी करें। ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ की फाइनेंशियल असिस्टेंस है, नाइन्थ क्लास से स्टार्ट हो जाती है, हर साल बेनिफिशरी को रिन्यूअल कर दिया जाता है उसका, पर पढ़ाई जारी रखने का सर्टिफिकेट उसे देना पड़ता है। स्कॉलरशिप स्कीम 2008 से मई से स्टार्ट हुई है, एक लाख बच्चों को मिलती है। ये आप ये देखिए कैटेगरी है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, इसको थोड़ा गौर से देखिएगा आप लोग कि क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, उसको आप ध्यान रखिएगा। तो सबसे पहले एट्थ में पढ़ रहा हूँ, कहाँ पढ़ रहा हूँ? गवर्नमेंट स्कूल में। शुरू में भी आपको बताया, वो अप्लाई करेंगे। Income criteria not exceed one lakh fifty thousand, पहली बात। Qualifying marks criteria fifty five general category, reserve fifty, okay, इतने मार्क्स आने चाहिए। The candidate is required to score at least sixty percent marks in class tenth board examination. खास बात है, टेंथ बोर्ड में कंटिन्यूअस क्राइटेरिया, अगर स्कॉलरशिप को जारी रखना है तो टेंथ में एटलीस्ट सिक्सटी परसेंट यानी कि फर्स्ट डिवीजन आना जरूरी है। और उसके बाद कंटिन्यू ट्वेल्थ में भी रहेगा, should clear the promotion certificate, ग्यारहवीं पढ़ा हुआ होना चाहिए। और कितने मार्क्स आए फर्स्ट अटेम्प्ट में एटलीस्ट फिफ्टी फाइव परसेंट marks आने चाहिए। तो इन एलिजिबिलिटी किसकी है, पहले ही बताया, नवोदय है, केंद्रीय विद्यालय, सैनिक स्कूल, प्राइवेट प्राइवेट स्कूल के बच्चे तो अप्लाई ही नहीं कर पाते इसके लिए। तो ये एक फ़ायदा है कि आप गवर्नमेंट स्कूल के स्टूडेंट हैं तो ये सारी फैसिलिटीज़ आप ही को मिल रही हैं, तो ये एक ख़ास बात है। अब आप एन एम एम एस का जब अप्लाई करेंगे तो आपका डॉक्यूमेंटेशन क्या-क्या होना चाहिए, नोट कर लीजिए।
पहला मार्कशीट क्लास सेवन्थ की, एट्थ की होनी चाहिए। प्रमोशन सर्टिफिकेट है वो होगा तो सेवन्थ का भी दोगे आप, एट्थ के लिए पढ़ रहे हैं। आधार होना चाहिए, कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए, कास्ट का अगर फ़ायदा ले रहे हैं तो कास्ट होना चाहिए, इनकम सर्टिफिकेट होना चाहिए, डोमोसाइल होना चाहिए, डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट अगर लगा रहे हैं वो होना चाहिए, ration card, passport size photo का, मोबाइल नंबर और अकाउंट डिटेल ये होना चाहिए। ये अगर नहीं होगा तो आप अप्लाई नहीं कर सकते, नहीं है तो बनवा लीजिए। अभी डेट है ट्वेंटी फोर, यानी कि आप आज ट्वेंटी है, यानी कि आपके पास दो तीन दिन हैं, आप मतलब ट्वेंटी थ्री तक ये सारा काम करके भी फिर आप अप्लाई कर सकते हैं। अब आगे देखेंगे important condition regarding the starting and continue N M M scholarship के लिए है। भाई जैसा एट्थ पास करेगा तो नाइन्थ से शुरू स्कॉलरशिप शुरू हो जाएगी, और नाइन्थ से कब तक मिलेगी, यानी कि नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ, यानी कि ये स्कॉलरशिप आप चार साल के लिए अवेल कर सकते हैं। उसके बाद आप ट्वेल्थ के बाद और स्कॉलरशिप है हायर एजुकेशन के लिए, वो भी मिलती हैं, उसके ऊपर भी वीडियो बनाएंगे, बताते रहेंगे। जुड़े रहिएगा, निरंतर देखते रहो चैनल को, कुछ ना कुछ रोचक जानकारियाँ आप तक मैं पहुंचाता रहता हूं समय समय पर। सो यहाँ पर टेंथ ट्वेल्थ के लिए बताया है, इलेवेंथ में पहले बात कर चुके हैं, टेंथ में फर्स्ट डिवीज़न, ट्वेल्थ में फिफ्टी फाइव परसेंट इतने होने चाहिए। Relaxation S C S T का जो रिलैक्सेशन है फाइव परसेंट का कम करके मानिए इतना होता है। तो आजकल अमूमन फर्स्ट डिवीज़न हर बच्चा स्कोर कर लेता है, करना भी चाहिए। अब ये स्कॉलरशिप एग्जामिनेशन कैसा है, कहाँ मिलेगी, स्टेट ऑफ सेंट्रल गवर्नमेंट है, ये civil not eligible to take benefit. अगर कोई बच्चा पहले से कोई स्कॉलरशिप ले रहा है तो अवेल नहीं कर सकता, यानी कि एक स्कॉलरशिप ही ले सकता है, ऐसा नहीं कि तो वो डिस्क्वालीफाई हो जाता है। दूसरा है कि awardee is required to obtain fifty five percent in the class ninth, eleventh and sixty marks in, ये खास बात है भाई नाइन्थ और इलेवेंथ के लिए तो फिफ्टी फाइव परसेंट है, बट टेंथ के लिए यहाँ पर दिया है कि भाई सिक्सटी परसेंट मार्क्स टेंथ में आना बहुत ज़रूरी है, वरना स्कॉलरशिप नहीं मिलेगी आपको, ये भी ज़रूरी। तो पढ़ाई के साथ मेहनत करते रहना है, जो पास करेंगे वो तो मेहनत ज़रूर करेंगे, सारा आपको स्टेट एस बी आई में आपके पैसा आएगा। अब जब आप जैसे स्कॉलरशिप आपको मिल गई, मिलने के बाद ये इसकी नेशनल ऑफिशियल वेबसाइट है जहाँ पर आप जाकर रजिस्ट्रेशन करके आप स्कॉलरशिप को हर साल रिन्यू करते रहेंगे और आपको जो रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंटेशन है उनको आप जमा करवाइए, आपकी स्कॉलरशिप कंटिन्यू मिलेगी, आपको मिलती रहेगी। तो इसी तरीके से ये सारी बेसिक इन्फॉर्मेशंस हैं जो आपको ऑनलाइन जब भरेंगे उसमें ये सारी चीज़ें आती हैं और उसके लिए आप रजिस्टर्ड करवाना पड़ता है। और NMMS के लिए स्कूल से ही फॉरवर्डिंग लेटर आपको मिल जाता है, कैसे भी जो पीडीएफ फॉर्मेट में है कैसे भी आप उसको स्क्रीनशॉट के साथ सबमिट कर सकते हैं। सो एनएमएम स्कॉलरशिप आप मिल जाएगी। अब मोबाइल ऐप भी एक बना रखा है, उस गूगल प्ले स्टोर से आप मोबाइल ऐप के थ्रू भी आप इसको कर सकते हैं, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे पोर्टल पर जाकर भर सकते हैं। तो ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आपको आज हमने जानी N M M S scholarship examination के बारे में। तो ये इसी तरीके से निरंतर चैनल से जुड़े रहिए, कुछ ना कुछ रोचक जानकारियाँ आप लोगों के लिए लाते रहते हैं जिनसे आप ज़्यादा से ज़्यादा मोटिवेट होते हैं और इन इस तरीके की जो भी इंफॉर्मेशन है वो आपके लिए बेनिफिशियल होती है। तो कुल मिला के वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद। लास्ट में अगर कहीं प्रॉब्लम है तो कॉन्टैक्ट नंबर, हेल्पलाइन नंबर दिए हुए हैं, जिस पे हेल्प डेस्क पे आप N S P dot G O V dot के ऊपर आप कर सकते हैं। आपके कुछ कमेंट्स हैं, कुछ क्वेश्चंस हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालिएगा। धन्यवाद, जय हिंद।